बीपीएससी से बहाल नए शिक्षकों की अब खास निगरानी होगी। नज ऐप से शिक्षकों की निगरानी होगी। मिली ट्रेनिंग के अनुसार पढ़ा रहे हैं या नहीं, इस पर सरकार की नज़र होगी। सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की मॉनिटरिंग की तैयारी चल रही है। बहुत जल्द ही ऐप में सुरक्षित मैसेजिंग, प्रगति ट्रैकर की सुविधा भी होगी। तमाम चीज़ों पर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग मंथन कर रही है और बहुत जल्द ही इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। शिक्षकों का कहना है कि आखिर इस ऐप के माध्यम से हम पर किस किस तरह की नज़रें रखी जाएगी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं मगध संवाद डिजिटल प्लेटफॉर्म। जी हां, बिहार के नए शिक्षक के रूप में जाने जाने वाले बिहार के वैसे शिक्षक जो बीपीएससी पास करके और बिहार के स्कूलों में, बिहार के ग्रामीण सुदूर ग्रामीण इलाकों में शिक्षक बने हुए हैं, वे ट्रेनिंग लेकर गए और ट्रेनिंग के अनुसार विद्यालयों में शिक्षण कार्य कर रहे हैं या नहीं, उस तरह की पढ़ा रहे हैं या नहीं, अब इसकी खास निगरानी उनके मोबाइल से ही हो जाएगी। जी हां, अगर आप सरकारी बिहार के सरकारी स्कूल के बीपीएससी शिक्षक हैं तो आपके अपने ही मोबाइल से आप पर निगरानी रखी जाएगी, आपके कर्जों कार्यों को देखा जाएगा, समझा जाएगा और कार्रवाई भी होगी। तो आपकी मोबाइल आपकी सुविधा के लिए, लेकिन अब वही मोबाइल आपको असुविधा भी पहुंचा सकती है अगर आप कामचोर हैं तो, और नहीं तो सचमुच में आप एक शिक्षक के भूमिका में हैं तो यह मोबाइल आपके लिए वरदान भी साबित होगा, क्योंकि जब ट्रेनिंग के अनुसार बच्चों को पढ़ाते शिक्षा विभाग को दिखेंगे तो आप सम्मानित भी होंगे। एक ऐप के माध्यम से बीपीएससी पास बने शिक्षक पर नजर रखी जाएगी। वह ऐप है नज ऐप, जिसमें सुरक्षित मैसेजिंग भी होगी, प्रगति ट्रैकर की भी सुविधा उपलब्ध होगी। तो यह शिक्षकों में इन दिनों अचानक से चर्चा बन गया कि हम कहां फंस गए, लेकिन शुरुआती दौर में हर चीज फंसता हुआ नजर आता है, लेकिन बाद में सुविधा हो जाती है। कुछ लोगों का कहना है कि यह तो ऐप हमारी निजी निजी जिंदगी में भी दखल देगा।
हमारी निजता की हनन होगी, लेकिन शिक्षक आवाज नहीं उठाएंगे क्योंकि उनकी आवाज को बंद कर दिया गया है। किसने बंद किया है? अगर आप शिक्षक हैं तो बखूबी आप समझ रहे हैं, इसीलिए आवाज शायद नहीं बोल पा रहे। खैर, कोई भी सुविधा होती है आपकी सुविधा के लिए, यह ऐप भी शिक्षकों की सुविधा के लिए ही किया गया है। जो पढ़ाते हैं उनकी तो बात है ही, जो नहीं पढ़ाते उनकी भी बात है। जो पढ़ाते हैं उनकी तो शाबाशी होनी चाहिए। तो अगर आप सचमुच में पढ़ाते हैं तो यह ऐप जो है आपके लिए वरदान साबित होगा। जो नहीं पढ़ाते हैं उनके लिए भले ही अभिशाप साबित होगा। तो हम इस पर खास चर्चा आपसे इसलिए कर रहे हैं कि इस ऐप से शायद आपको हड़बड़ाने गड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। सरकार जो भी योजना लेकर आती है यो वह योजना शिक्षक, छात्र और आम लोगों के बेहतरी के लिए होता है। आपको बता दें कि नज ऐप से नए शिक्षकों की निगरानी होगी, मिली ट्रेनिंग के अनुसार पढ़ा रहे हैं या नहीं, इस पर खास यह नज ऐप नजर रखेगी। बता दें, बीपीएससी द्वारा नए चयनित शिक्षकों को स्कूल में पदस्थापित किए जाने के बाद ऐप के माध्यम से निगरानी रखी जाने की शिक्षकों की ट्रेनिंग के आधार पर क्लास में पढ़ा रहे हैं या नहीं, इस बात को ख्याल रखा जाएगा। या नहीं, यानी कि पढ़ा रहे हैं क्लास में या नहीं, पढ़ा तो रहे हैं लेकिन ट्रेनिंग के आधार पर पढ़ा रहे हैं कि नहीं, इस बात पर नजर रखी जाएगी। देखिए ध्यान दीजिएगा, ट्रेनिंग के अनुसार पढ़ा रहे हैं कि नहीं, इस बात पर नजर रखी जाएगी। आप कैसे पढ़ाते हैं यह मायने नहीं रखा जाता है, बल्कि जैसा आपको ट्रेनिंग दिया गया है उसके अनुसार आप शिक्षण कार्य कर रहे हैं या नहीं, समझने वाली बात है। इसका सर्वे भी किया जाएगा। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों की मॉनिटरिंग के लिए नज ऐप तैयार किया जा रहा है। इस ऐप की मदद से नियुक्ति नियुक्त माने बीपीएससी से बहाल की ओर से नियुक्ति किए गए शिक्षकों की मॉनिटरिंग की जाएगी नज ऐप के द्वारा। नवनियुक्त शिक्षकों को राज्य के इक्यासी विभिन्न ट्रेनिंग सेंटरों पर बच्चों को पढ़ाने को लेकर दो सप्ताह की विशेष ट्रेनिंग दी गई। ऐप फीड करने के लिए एससीईआरटी की ओर से प्रश्न भी तैयार किए जा रहे हैं। इसका जवाब स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को ऐप के माध्यम से ही देना होगा। ऐप के जरिए शिक्षक भी अपनी ओर से फीडबैक दे सकते हैं। ऐप के अलावा स्कूलों में शिक्षकों के पढ़ाने के स्तर को समझने के लिए निरीक्षण टीम को भी कुछ सवाल किए जाएंगे, जिसके आधार पर उन्हें रिपोर्ट सौंपनी होगी। निरीक्षण टीम को एससीईआरटी की ओर से तैयार किए जा रहे विशेष फॉर्मेट को भी भेजा जाएगा। इधर ऐप में सुरक्षित मैसेजिंग, प्रगति ट्रैकर की भी सुविधा होगी। जैसा कि आप जानते हैं, ऐप में सुरक्षित मैसेजिंग, प्रगति tracker, group lead, leader board और डिजिटल नोट्स की भी सुविधा उपलब्ध होगी। नज ऐप के माध्यम से शिक्षकों के पढ़ाने के स्तर को समझाने के साथ ही शिक्षक अपनी समस्याओं या फिर पढ़ाने में होने वाली परेशानियों को बता सकेंगे। तो यह तो बहुत अच्छी ऐप है कि आपको प्रॉब्लम भी सोल्व करेगा, आपकी बातें भी सुनेगा, सारा चीज। तो यह तो वरदान साबित हो सकता है। आपको बता दें कि नज ऐप के माध्यम से शिक्षकों को पढ़ाने के स्तर को समझाने के साथ ही शिक्षक अपनी समस्या भी या फिर पढ़ाने में होने वाली परेशानियों को भी बता सकते हैं। दिए गए कवेचर में अगर किसी मानक को पूरा नहीं किया जा रहा है तो शिक्षकों को उसकी वजह बतानी होगी। ऐप में दिए गए सुरक्षित मैसेजिंग का इस्तेमाल कर शिक्षक फीडबैक दे सकेंगे। इसके साथ ही लीडर बोर्ड, डिजिटल नोट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐप में दिए गए प्रगति ट्रैकर के माध्यम से यह सुनिश्चित किया जाने, जाने में आसानी होगी शिक्षक तय मानकों के आधार पर बच्चों को पढ़ा रहे हैं या नहीं। एससीईआरटी का कहना है कि स्कूलों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कर, कराने को लेकर शिक्षकों को विशेष ट्रेनिंग दी गई है। ट्रेनिंग के आधार पर शिक्षक क्लास में पढ़ा रहे हैं या नहीं, सर्वे भी किया जाएगा। इसके लिए नज ऐप का सहारा लिया जाएगा। इसके लिए संस्थान की ओर से सवाल तैयार किए जा रहे हैं, जिसके आधार पर सवाल सर्वे में सवाल किए जाएंगे। ऐप की मदद से शिक्षक अपनी ओर से भी फीडबैक दे सकेंगे। सज्जन आर डायरेक्टर ने यह बातें कही है। तो अब शिक्षकों की निगरानी जो है, खासकर नए शिक्षकों की निगरानी जो है, वह नज ऐप से अब होने वाली है। लेकिन इसमें एक बात और है कि जो पुराने शिक्षक, जो नियोजित शिक्षक हैं, उनको भी यह ट्रेनिंग मिलेगा और मिलने के बाद उस उनको भी नज ऐप से जोड़ा जाएगा। अभी जो ट्रेनिंग लिए हैं उनके लिए यह नज ऐप काम करेगा और जब नियोजित शिक्षक भी ट्रेनिंग ले लेंगे तो उन पर भी यह ऐप लागू होगा। तो यह थी आज की खास खबरें शिक्षा विभाग से जुड़ी नए नियोजित शिक्षकों के लिए और बीपीएससी शिक्षकों के लिए खबर थी। तो फिर मिलते हैं। आप इस वीडियो को किस जिले से देख रहे हैं जरूर बताइएगा, चाहे तो अपना नाम भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।